जो भी तीन तलाग के पक्षमे बाते करते हैं, तीन तलाग की वकालत करते हैं, ये भूट बेंग भूखे लोग मुस्लिम बेटियों के साथ बहुत बड़ा अन्याय कर रहे हैं, अचा कुछ लोगों को लगता है, कि पर ये तीन तलाग से तो सिर्फ महिलाओ कोई बात हो रही है, तीन तलाग से जो नुक्सान होता है न, वो सिर्फ बेटियों को होता ऐसा नहीं है, उसका दाइरा उससे भी बड़ा है, आप सोचिए, बहुत ही अर्मानों के साथ बेटी को शादी करकर के ससुराल भेजा हो, और आर दस साल के बाद तीन तलाग कह करकर के उसको कोई निकाल दे, तो उस माबाप का क्या होगा, जिसके घर में बेटी वापिस आती है, उस भाई का क्या होगा, वो भाई, पिता, सब उस बेटी की चिंता में इतने दुखी हो जाते हैं, इसलिए तीन तलाग से सिरफ बेटियों को ही अन्याय होता है, इतना नहीं, पूरे परिवार तबाह हो जाते हैं, माता, पिता, भाई, सब दुखी हो जाते हैं, और देखिए, दुनिया के अनेक मुस्लिम बहुले देश, इसका इसलाम से समन्ध होता, तो दुनिया का कोई मुस्लिम देश, तिन तलाग खतम नहीं करता, मुस्लिम बहुले देश जहां पूरी तरह इसलाम राज्य है वहाँ भी तिन तलाग मन कर दिया है मैं परसो हूँ इजिप्ट में था मिस्र में था मिस्र में इजिप्ट में 90 परसंट से ज़्यादा सुन्नी मुसल्मान समा जा है और इजिप्ट में आज से 80-90 साल पहले तीन तलाग की प्रधा को समाप्त कर दिया हमसे 90 साल पहले अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो पाकिस्तान में क्यों नहीं होता भाई अगर तीन तलाग इसलाम का जरूरी अंग है तो इंडोनेशिया में क्यों नहीं होता अगर तिन तलाग इस्लाम का जरूरी अंग है तो कतर, जॉर्डन, सीरिया, बंगलादेथ ये तो सारे मुस्लिम बस्ति वारे देश हैं वहाँ पर उनको मन क्यों कर दिया मैं समझता हूँ कि मुसल्मान बेटियों पर तीन तलाग का फंदा लटका कर, कुछ लोग उन पर हमेशा अत्याचार करने की खुली छुट चाते हैं यही लोग तीन तलाग का समर्थन भी करते हैं और मैं जानता हूँ कि इसलिए ही मेरी मुस्लिम बेहने, बेटियां मैं जब भी जहां जाता हूँ वो भाजपा के साथ कड़ी रहती है, मोदी के साथ कड़ी रहती है